कहते हैं रक्तिदान महादान हैं कहा जाता है कि रक्तिदान सबसे बड़ा पुन्ने का काम है इस संकल्प को आज भी आगे बढ़ा रहा है तुशार चैरी ट्रिबल ट्रश्ट जिसने 19 वा रक्तिदान शिविर जैपर के स्वास्त भवन में आयुजित किया ट्रश्ट के अध्याक्ष अशोग भंडारी समाज में नेक काम करते आ रहे हैं लेकिन इस नेक काम के पीछे की कहानी आपको भावुक कर देगी जिससे तुशार नाम से ट्रश्ट मरीजों की जान बचा रहा है उन्हें जीवन दान दे रहा है वो तुशा जिंदर चार साल का बच्चा जो कैंसर से जंग लड़ता इस दुनियों का अलविता कह गया तुशार आज भले ही ना हो लेकिन तुशार हजारों मरीजों की जान बचा रहा है अशोग भंडारी ने इस नेक काम का जिम्मा उठाया और उनकी पूरी टीम और ट्रश्ट मिलकर अब रक्तिदान शिविर आज़ुद कर तुशार के नाम को आज भी जिन्दा रख रहे हैं और मकसद है कि किसे भी तुशार के खून के कमी से जान ना जाए हर मरीज को ब्लेड मिल सके इसलिए तुशार की याद में आज 19 वा रक्तिदान शिविर अध्यक्ष अशोग भंडारी ने तो दूसरी ओर रक्तिदान शिविर के साथ बच्चों के लिए वैक्सिनेशन केम्प भी आज़ित किया गया है ताकि बच्चों को वैक्सिनेट किया जास्त के इसके लाओ आज हमने वैक्सिनेशन केम्प भी लगाया है ताकि जिनकी वैक्सिन नहीं लगी है उनके वैक्सिन भी लगे और साथ में बीपी शुगर के टैस्का भी कार्क्रम हमने आज़ुत किया गया है हमारे इस कार्क्रम का शुबारम MDA NHM है जितने कुमार सौनी जी हमने आज का सवासों का लक्ष रखा गया है और अब तक क्रीब साथ यूनिट डॉनिट हो चुका है बिल्कुल मैं 19 साल से ये काम करते आ रहे हैं और आज 900 कैम है जो हमारे ब्लेड डॉनर्ड होता है हमारे जैपुर या ऑस्पिटल की ब्लेड बैंक है उसमें जाता है और जिसको भी जुरत पड़ती है हमारे कर्मचारियों को और किसी और को तो हम उनको उप्रवत कराते हैं अश्योग भंडारे 19 साल से कैम कर रहे हैं और मकसद रक्तिदान महदान के स्पंचलाइन को पूरा करना ही नहीं बलकि मकसद है हर एक मरीज की जान बचाने का और मकसद है समाच में एक संदेश देने का ब्यूरो रिपोर्ट गुलाबी टाइम्स